आज की video में हम जानेंगे texakind mf tablet के बारे में। ये टैबलेट कब यूज़ की जाती है, कौन सी कंडीशन में यूज़ करते हैं, इस टैबलेट के side effect, benefits, dose, price, precautions, ये सभी बातें आज हम इस video में क्लियर करेंगे। तो video का आप एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। Texakind MF tablet Mankind company के द्वारा बनाई जाती है और 10 टैबलेट की स्ट्रिप होती है जिसका एम आर पी दो सौ उनचास रुपये होता है और इसमें आपको दो साल्ट देखने को मिल जाएंगे, ट्रेनेक्सामिक एसिड जो कि 500 हंड्रेड एम जी में होता है और मेफेनेमिक एसिड जो कि 250 एम जी में होता है। अब हम जानेंगे इस टैबलेट के बेनिफिट के बारे में। texakind mf tablet को स्पेशली हैवी ब्लीडिंग और मेंस्ट्रुएशन पेन हो जाने पर यूज़ किया जाता है। मतलब कि किसी फीमेल को भयानक पीरियड होता है और उसमें बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, ब्लड बहुत ज़्यादा निकलता है, तो ऐसी कंडीशन में इस टैबलेट को यूज़ किया जाता है। इस टैबलेट को यूज़ करने से हैवी ब्लीडिंग आराम से कंट्रोल हो जाती है। ब्लड को क्लोट करने में texakind mf tablet बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। ब्लीडिंग किसी भी कारण से हो सकती है, जैसे कोई सर्जरी हुई है, उस टाइम ब्लड रुक नहीं पा रहा है, या फिर पेट में इन्फेक्शन हो जाता है जिसकी वजह से स्टूल के साथ साथ ब्लड आने लगता है, या नाक से खून आता है, मसूड़े से खून आता है। इस तरह से कोई भी कंडीशन हो सकती है। तो ऐसी कंडीशन में texakind mf tablet बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। और इसके अलावा मासिक धर्म का तेज़ दर्द होता है जिसे पीरियड पेन बोलते हैं, या फिर किसी भी कारण से पेट दर्द होता है, उसमें भी ये टैबलेट बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। इसमें जो ट्रेनेक्सामिक एसिड होता है ये ब्लड को क्लोट करता है, ब्लड को बहने से रोकता है, और मेफेनेमिक एसिड पेट दर्द को रोकता है। फिर चाहे वो पीरियड पेन हो या किसी भी कारण से पेट दर्द होता है, उसको ये काफ़ी अच्छे से ठीक करता है। दोस्तों, अब आप काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे इस टैबलेट को कब यूज़ किया जाता है। और इस टैबलेट के प्रिकॉशंस की बात करें तो प्रेग्नेंट लेडी इस टैबलेट को आराम से यूज़ कर सकती है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ब्रेस्ट फीडिंग लेडी भी इस टैबलेट को आराम से यूज़ कर सकती है। और इसके अलावा जिन लोगों को किडनी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या फिर कोई पेशेंट अल्कोहल इंटेक करता है तो ऐसी कंडीशन में साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। इन दोनों कंडीशन में आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही यूज़ करें। और इस टैबलेट को आप ओवरडोज में ना लें, जितनी डोज आपके डॉक्टर आपको बताते हैं उससे ऊपर ना लें। और किसी भी मेडिसिन को यूज करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लें। और इसकी डोज की बात करें तो आप एक टैबलेट सुबह और एक शाम खाने के बाद डॉक्टर की सलाह के अनुसार ले सकते हैं। और ज़्यादा प्रॉब्लम होने पर एक दिन में तीन टाइम भी ले सकते हैं, यानी सुबह, दोपहर और शाम तीनों टाइम ले सकते हैं। और इस टैबलेट को डॉक्टर द्वारा तीन दिन या पाँच दिन या फिर सात दिन या फिर बीस इक्कीस दिन तक पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से दिया जाता है। ये सब पेशेंट के ऊपर डिपेंड करता है, इसलिए डोज के बारे में आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही यूज़ करें।
अब हम जानेंगे इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो nausea, stomach pain, headache, nasal congestion, sinus pain, इस तरह का साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को हो सकता है। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी। इसी तरह की नॉलेजेबल video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।